हेलो एवरीवन, मैं आशी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने youtube channel पर। और आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है आप सभी के लिए। और वीडियो को full watch कीजिएगा ताकि आपको जो है कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। और इस वीडियो को बनाने में मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, बहुत ज़्यादा जो है आपको भी पता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन यदि हम देते हैं जब तक कि हम खुद उस पर बिलीव नहीं करते ना, तो हम आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन आप तक जो है हम शेयर नहीं कर सकते। तो पहले मैंने खुद इसको जो है ट्राई किया है, उसके बाद ही आपके लिए मैं इस वीडियो को जो है शेयर कर रही हूँ। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और, अ, विथ बेल आइकन कीजिएगा ताकि आपको जो है मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। प्रकृति ने हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें दी है जिसका उपयोग हम हेल्थ, अपनी स्किन केयर और अपने हेयर केयर के लिए करते आ रहे हैं। हम नेचुरल तरीके से जब इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो उनके साइड इफ़ेक्ट भी जो बहुत कम होते हैं, मतलब ना के बराबर साइड इफ़ेक्ट होते हैं। कोई भी चीज़ हो, यदि हम उसके जो है क्वांटिटी का ध्यान रखकर, चाहे वो नेचुरल चीज़ें ही हम यूज़ कर रहे हों, यदि हम उसको जो है आवश्यकता से अधिक यदि हम देंगे अपनी बॉडी को, तो उसका जो है आपको जो है एक निगेटिव साइन जो है देखने को मिलता है। तो आप नेचुरल चीज़ों का भी यूज़ कर रहे हैं तो आप जो है सीमित मात्रा में इसका यूज़ कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ गुड़हल के पौधे के बारे में। गुड़हल का पौधा जो होता है बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है हेल्थ के लिए, स्किन के लिए और आपके हेयर के लिए। तो यहाँ पर हम गुड़हल के फूल की चाय के बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे और आपको ये चाय किस तरीके से बनानी है और इसको कितना कंज्यूम आप कर सकते हैं वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी।
gudhal ki chai एक हर्बल चाय है। इसकी चाय का सेवन करने से आपको एक नहीं बल्कि अनेकों फ़ायदे देखने को मिलते हैं। गुड़हल में एंटी डायबिटिक गुण पाए जाते हैं। ऐसे में इनके चाय का सेवन करने से शुगर लेवल जो है कंट्रोल में रहता है। gudhal ki chai skin के लिए बहुत अच्छी होती है। एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर gudhal ki chai का यदि आप सेवन करते हैं तो स्किन से जुड़ी हुई समस्याओं को ये दूर भगाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। गुड़हल के फूल में एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है, जिससे कि आपकी स्किन हमेशा जवां और ग्लोइंग दिखाई देती है। स्ट्रेस को कम करने में भी gudhal ki chai बहुत ज़्यादा सहायता करती है। इसके अंदर पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट गुण तनाव और मानसिक समस्याओं में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। gudhal ki chai बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। यदि आपको कोई बालों से जुड़ी समस्या है तो इस समस्या से राहत पाने के लिए आप gudhal ki chai का उपयोग कीजिए। इसके चाय के सेवन से आपके बाल लंबे, मजबूत और चमकदार होते हैं।
गुड़हल की चाय का सेवन करने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। यदि आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो गुड़हल की चाय का सेवन करिए और फिर इसके फ़ायदे देखिए। तो आइए अब हम गुड़हल की चाय बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है। पैन के अंदर मैंने एक कप पानी जो है इसके अंदर ऐड किया हुआ है और इसको हम जो है गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हमें फ्लावर लेना है। फ्लावर का जो इस तरीके से आपको एक लंबी सी डंडी दिख रही होगी उसको हमें रिमूव कर देना है और ग्रीन वाला पार्ट भी हमें रिमूव कर देना है और उसके बाद इसको जो है अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद आप जब पानी में हल्के से बबल्स आ जाए तो आपको इनको फ्लावर को आप तो या तो आप ऐसे ही डाल सकते हैं या तो आप इनके जो है पेटल्स का अलग अलग पेटल्स इसके रिमूव करके अलग अलग करके भी आप इसको जो है पानी के अंदर डाल सक डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पानी में हल्का सा जो बबल्स आ गया है, मैंने सारे पेटल्स इसके अंदर डाल दिए हैं तोड़कर। अब हमें इसे ढककर एक मिनट तक लगभग एक उबाल आने तक हमें पकाना है इसको और उबाल आने के बाद हमें बंद करके जो है तीस सेकंड तक इसको ऐसे ही ढककर छोड़ देना है। तीस सेकंड के बाद हमें इसको जो है छान लेना है और छानने के बाद आप इस, आप देखेंगे कि इसका कलर किस तरीके से आया हुआ है, लेकिन इसके और अभी हमारी चाय पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुई है। अब हमें इसके अंदर आधा लेमन निचोड़ना है और लेमन निचोड़ने के बाद आप इसके चाय के कलर में एक मैजिकल डिफरेंट देखेंगे कि देखिए अब हमारी चाय का कलर कितना प्यारा आया है। अब हमें इसके अंदर ऐड करना है शहद। शहद हम आधे चम्मच से लेके एक चम्मच तक शहद इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और यदि आप शुगर के पेशेंट हैं तो आप शहद अवॉइड भी कर सकते हैं। और बस आपको शहद को अच्छे से इसके अंदर मिक्स करना है और लेमन को अच्छे तरह से मिक्स करना है। बस आपकी चाय रेडी हो गई है बनकर। और आप इसे, आप इस चाय का सेवन दिन में दो बार कर सकते हैं। दो कप से ज़्यादा आपको इसको नहीं लेना है। और इस चाय का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा मेरी मेहनत के लिए। फिर मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.